Hello everyone, welcome to our channel Biology Sites. In this video today we will discuss about fed batch culture. इस video में हम fed batch culture के बारे में डिटेल स्टडी करने वाले हैं, वो भी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में। I hope this video is very helpful to you. तो जानकारी के लिए बता दूं कि जो बैक्टीरियल कल्चर का फर्स्ट टाइप है जो कि है batch culture, मैं पहले ही video अपलोड कर चुकी हूँ। उस video का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जिसको देखना होगा वो जाके विजिट कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं इस video के अंदर fed batch culture के बारे में। तो फर्स्टली हम डिस्कस करेंगे कि इस video के अंदर हम क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो first is process of fed batch culture. Fed batch culture की प्रक्रिया, मतलब कि वो कैसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो होता है या फिर किया जाता है। सेकेंड इज एडवांटेज, इनके फायदे क्या-क्या हैं। थर्ड इज डिसएडवांटेज, इनकी हानियां क्या-क्या है। और यूजेस, इनके उपयोग, मतलब कि fed batch culture का उपयोग कहाँ-कहाँ होता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए बात करते हैं कि fed batch culture क्या होता है और उनका प्रोसेस कैसे होता है step by step. In fed batch culture all nutrient is not provided at a time, provide a small amount of nutrient in many batches. कहने का मतलब ये है कि fed batch culture के अंदर हम जो बैक्टीरिया मान लीजिए यहाँ पे ग्रोथ करवा रहे हैं तो उनको कई बार हम न्यूट्रिएंट बारी-बारी करके देते हैं, एक बार में हम पूरा न्यूट्रिएंट नहीं देते हैं। Fed batch culture में सभी पोषक तत्व एक समय पर प्रदान नहीं किया जाता है, बल्कि कई बार बैचों में थोड़ी-थोड़ी मात्रा में पोषक तत्व प्रदान किए जाते हैं, मतलब कि इनको न्यूट्रिशन दिया जाता है। Next point is this is because some time more nutrients in surrounding become toxic for the microbes and inhibit the growth of the microbes. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो उस एरिया को क्या करते हैं, टॉक्सिक बना देते हैं। अगर हम सारा न्यूट्रिएंट, मान लीजिए ये बैक्टीरिया का ग्रोथ करवाया जा रहा है, अगर हम सारा न्यूट्रिएंट एक ही बार डाल देंगे तो ये क्या हो जाएगा, टॉक्सिक हो जाएगा, मतलब कि जहरीला। इसमें क्या होगा कि जहर टाइप का बनने लगेगा ये धीरे धीरे, ठीक है। इसलिए इनको थोड़े थोड़े अमाउंट में न्यूट्रिशन दिया जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कभी-कभी आसपास के अधिक पोषक तत्व रोगाणुओं में विषाक्त हो जाते हैं, रोगाणु की वृद्धि जिसकी वजह से रुक जाती है। Next point is more the nutrient increase the viscosity of the fluid which inhibit the mixing of the oxygen and other gases in the media. अधिक पोषक तत्व द्रव की चिपचिपाहट को बढ़ाते हैं जो मीडिया में ऑक्सीजन या फिर अन्य गैसों के मिश्रण को रोक देता है। मान लीजिए कि हम इसके अंदर बैक्टीरिया ग्रोथ करवा रहे हैं, तो जब हम इसमें एक ही बार सारा न्यूट्रिशन डाल देंगे तो ये क्या करेगा, विस्कोसिटी को इंक्रीज कर देगा, ठीक है। मतलब कि ये जब गाढ़ा हो जाएगा तो ये चिपचिपाहट पैदा करेगा, ठीक है, जिसकी वजह से जो ऑक्सीजन माइक्रोब्स को मिलने चाहिए और अन्य गैसेस मिलने चाहिए वो उनको अच्छी तरह से नहीं मिल पाएंगे। इसलिए ये क्या होता है कि इनका जो न्यूट्रिशन होता है वो हम बारी-बारी इसमें डालते हैं। नेक्स्ट इज एडवांटेज, इनके फायदे क्या-क्या हैं, इनके बारे में बात करते हैं।
For those where the nutrient become toxic, fed culture is used. उन लोगों के लिए Fed batch culture use किया जाता है जहां पर पोषक तत्व विषाक्त हो जाते हैं, Fed batch culture का उपयोग किया जाता है। मतलब कि जहां पे व-, जो माइक्रोब्स होते हैं वो विषैले हो जाते हैं, टॉक्सिक हो जाते हैं, वहां पे Fed batch culture का यूज किया जाता है। Next point is limited the production of by product. उत्पाद का जो उत्पादन होता है, उत्पादन, अ, दर होता है, वो एक तरह से सीमित हो जाता है। मतलब कि थोड़े-थोड़े अमाउंट में डालेंगे न्यूट्रिएंट, जितने अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स को डालेंगे उतने अमाउंट्स में हमको माइक्रोब्स का ग्रोथ देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ये क्या करता है कि लिमिटेड कर देता है प्रोडक्शन को, किसके, माइक्रोब्स के। Next point is help in biomass production. ये बायोमास उत्पादन में भी सहायता करते हैं। अब बात करते हैं डिसएडवांटेज की, मतलब कि जो, अ, Fed batch culture है उसका नुकसान क्या-क्या है। The first point is perfect culture, you must specialised about micro organism and handling of fermentation. You must know all the behaviour of the micro organisms. Perfect culture आपको सूक्ष्म जीव और फर्मेंटेशन प्रक्रिया को करने के बारे में विशेषज्ञता हासिल होनी चाहिए। आपको सूक्ष्म जीव के बारे में सब कुछ और उनका व्यवहार पता होना चाहिए। मतलब कि यहाँ पे एक पेट्री प्लेट है जिसमें हम बैक्टीरिया का ग्रोथ करवा रहे हैं, तो इस बैक्टीरिया जो भी हम ग्रोथ करवा रहे हैं, जिस भी बैक्टीरिया का, उसके बारे में हमको अच्छी तरह से नॉलेज होनी चाहिए कि उसका बिहेवियर क्या-क्या है, ठीक है, और उनका फर्मेंटेशन कैसे करना है, इस प्रक्रिया के बारे में हमें अच्छी तरह से नॉलेज होनी चाहिए। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप ये Fed batch culture प्रोसेस नहीं यूज कर सकते हो। Next point is it is not easy method and become more expensive as compare to batch culture. यह आसान तरीका नहीं है और batch culture की तुलना में बहुत ही ज़्यादा महंगा है। ठीक है, अब बार बार मान लीजिए ये पेट्री प्लेट है, इसके अंदर हम न्यूट्रिशन डाल रहे हैं तो हमको टाइम लगेगा कि नहीं लगेगा। तो क्या है कि ये आसान तरीका नहीं है, हम बारी बारी यहाँ पे बैठ के क्या करेंगे, न्यूट्रिशन को डालते जाएंगे। ठीक है, तो ये ईजी मेथड नहीं है। और ये क्या है, as compare to batch culture ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है, मतलब कि महंगा होता है। नेक्स्ट बात करते हैं यूजेस की, कि Fed batch culture का यूज कहाँ कहाँ होता है। The first point is culture use in production of baker's yeast. Baker's yeast it means कि ब्रेड बनाने में, ठीक है, ब्रेड बनाने के उत्पादन में कल्चर, इस कल्चर का यूज किया जाता है, मतलब कि Fed batch culture का यूज किया जाता है। Second point is making antibiotics, just like कि पेनिसिलिन, इनको एंटीबायोटिक्स बनाने में भी यूज किया जाता है इस प्रोसेस को, ठीक है, जैसे कि पेनिसिलिन बनाना, ये एक तरह का एंटीबायोटिक है। Third point is many of the other secondary metabolites derives from the primary metabolites. कई अन्य द्वि-, द्वितीयक मेटाबोलाइट्स प्राथमिक मेटाबोलाइट्स के उपयुक्त होते हैं। जैसा कि ये एक पेट्री प्लेट है जिसमें हमको दो चीजें मिलती हैं। फर्स्ट इज प्राइमरी मेटाबोलाइट्स और सेकेंड इज सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स।
सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स, ठीक है, हमको दो चीज़ें मिलती हैं। तो प्राइमरी मेटाबोलाइट्स क्या है कि ऐसी चीज़ें जो कि हमको मेटाबॉलिज्म में हेल्प करती हैं, जैसे कि, अ, carbohydrates, nucleotides, amino acid, vitamins, ये सारी चीज़ें हमको प्राइमरी मेटाबोलाइट्स में मिलती हैं जो कि हमारे ग्रोथ के लिए, रिस्पिरेशन के लिए हेल्प करती हैं। लेकिन सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स वो होते हैं जो कि माइक्रोब्स के वेस्ट मटेरियल के फॉर्म में हमको मिलते हैं, जैसे कि एंटीबायोटिक्स, टॉक्सिन्स, एंजाइम्स, ये सारी क्या हैं, से-, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के थ्रू हमको मिलते हैं। तो ये भी एक तरह का यूज़ है, ठीक है। माइक्रोब्स का ग्रोथ करवाते हैं तो हमको प्राइमरी मेटाबोलाइट्स के साथ-साथ हमको सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स भी प्राप्त होता है।